दो मस्ते दोस्तों मैं हूँ जयती और आप देख रहे हो Coffee with Mom दोस्तों हमने एक वीडियो बनाया था कुछ टाइम पहले कि स्तनपान कैसे चुड़ाया जाए बच्चो को कब चुड़ाया जाए और वो काफी अच्छा लगा आप लोगों को आप लोगों ने काफी पसंद किया लेकिन उसके उपर मुझे बहुत क्वेश्चिन्स आते हैं और फैक्ट इस कि उसमें से काफी सारे क्वेश्चिन्स बहुत ही जादा रिपीटेड होते हैं तो अगर आपको कोई सवाल है आप उस वीडियो के कमेंट सेक्षिन में जाके पढ़ोगे न तो शायद हो सकता है आपको अपना जवाब मिल जाए तो आपको मेरे जवाब देने का दुबारा वेट ना करना पड़े वैसे में पढ़ते जाती है तो कुछ दिन पहले मेरे पास एक मेसेज आया था उसी वीडियो पे ग्रो विद तृपती के तरफ से मेरी बेटी दो यहर की है वट उसको पूरी रात थोड़ी थोड़ी देर में ब्रसट वीड करने की हाबिट है जबकि मैं उसको अच्छे से solid खिला के सुलाती हूँ तो अगर इस तरह मैं उसको छुड़वाती भी हूँ तो वो पूरी रात रोएगी नींद में भी कुछ बच्चे होते हैं रात में एक या दो बार breastfeed करते हैं पर ये पूरी रात हर आधे घंटे में इसको चाहिए मेरे लिए बड़ी problem हो गई है समझ नहीं आता कैसे छुड़वाओं सो ये सवाल बहुत सारे parents का है क्योंकि ये मैंने बहुत जगा पढ़ा है कि मेरा बच्चा दिन भर रात भर breastfeeding करना चाहता है और मैं उसको डंग से खिला भी रही हूँ सो problem क्या है देखो ऐसा ज़रूरी नहीं कि बच्चे को से भूक लगी है इसलिए वो breastfeeding मांग रहा है trust me कई बारना बच्चे को just आपकी need होती है उसको एक satisfaction मिलता है calmness मिलता है अपनी मा से you know सीने से लग कर सोने में बस इसलिए वो दूद मांगता है ठीक है अगर आप सुलाते वक्त उसको हमेशा से आदत है आपको कि आप उसको you know दूद पिला कर ही सुलाते हो और जब वो पुरी तरह सो जाता है तब उसको विस्तर पे रखते हो तो ये एक बहुत बड़ा reason है बच्चे का दूद बहुत देर से छोड़ना है रात को बार बार दूद मांगना क्योंकि उसको आदत हो चुकी है दूद पीकर ही सुने का और जितने बार भी आँख खोड़ रहा है उसको दूद ही चाहिए तो यसे मैं क्या कर सकते हो सबसे पहला अफकोस जो basic चीज़ है आपको ये ध्यार रखना है कि बच्चे का पेड भरा होना चाहिए दूसरी बात उसको ना दूद मत पिलाओ बस ऐसे ही अपने सीने से लगा कर रखो जब उसको नीन दा रही है ना बस लगा कर रखो और सुला दिरो दीरे ना उसको ये समझ में आ जाएगा कि सिर्फ दूद पीना ही एक तरीका नहीं है ममी के पास रहने का आप बिना दूद पिये भी ममी के पास रह सकते हो तो इससे वो आराम से चैन से सोना शुरू कर देगा ठीक है इसके बाद अगर आपको लग रहा है कि फिर भी ओ कभी कभी मांग रहा है तो आप बिलकुल restrict क कर दो, नहीं मतलब नहीं, आप बस उसको ऐसे करके ठोकते रो, सो जाएगा, बहुत चिलाएगा, जित करेगा, स्टार्टिंग में, वो हर बच्चा करता है, दुरंत बच्चा बात मान जाए, तो फिर वो बच्चा ही क्या रही, तो वो जित करेगा, रोएगा, चिलाएगा, लेकिन फिर आप ऐसे करते, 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 उससे प्यार से सहलाते रहो, उससे प्यार से सुलाते रहो, वो सो जाएगा, आपको परिशान होने की जरूरत नहीं है, अगर आपको ये लग रहा है, अरे ठीक है, चलाओ, आभी पिला जेती है, और वो इतना चिला रहा है, तो trust me, वो वो आदत जल्दी नहीं छोड़ पाएगा. तो आपको थोड़ा सा emotionally strict होना, emotionally थोड़ा strong होना पड़ेगा because बच्चे को वैसे breastfeeding छुड़ाते वक्त ना, मां का जब से ज़ादा test हो जाता है, क्योंकि इतना असान नहीं है, अपने रोते बिलगते बच्चे को ये बोलना कि, you know, no, अपसे breastfeeding बन रही है, आप नहीं कर पाते हो, बहुत मुश्किल होता है. So आपको थोड़ा सा emotionally strong बनना पड़ेगा, तो जब बच्चा चिला रहा है, बच्चा रो रहा है, आप बस उसको प्यार से सहलाते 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 सुलादो, मत पिलाओ, दीरे दीरे उसकी वो आदत छूट जाएगी, trust me, try करके देखो, and ये आपको बहुत काम आएगा, जादा से जादा एक हफ़ता से दस दिन, इससे जादा नहीं लगेगा बच्चे का, completely, छोड़ देना, इससे पहले अपने family members से बात कर लो, because most of the time family ही problem create कर देते, आरे वो रोर है उसको दे दो, आरे वो रोर है उसको पिला दो, please अपने family से पहले ही बात कर लो, कि you know this is the scene, हमें उसको छुड़वाना है, तो वो थोड़ा रोएगा, थोड़ा परेशन होगा, you guys have to support me, आप ऐसा कर पाओगे, तो आप आराम से छुड़ा पाओगे, बिना किसी tension के, thank you so much for watching coffee with mom, keep watching,